भारत की आज़ादी के समय भारत और चीन के रिश्ते उतने कड़वे नहीं थे जितने उन्नीस सौ बासठ के बाद से हैं, क्योंकि उस समय अमेरिका ने पाकिस्तान का पक्ष लिया था, इसीलिए भारत ने अपने पड़ोसी चीन के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखने में ही भलाई समझी। यही कारण है कि जब चीन तिब्बत पर आक्रमण कर रहा था तो भारत ने उसका कड़ा विरोध नहीं किया। चीन के साथ भारत के रिश्ते तब खराब होने लगे जब उन्नीस सौ उनसठ में भारत ने आध्यात्मिक नेता दलाई लामा को शरण दे दी। हालाँकि तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पंचशील समझौते के माध्यम से दोनों देशों के बीच अच्छे संबंध बनाने की कोशिश की, लेकिन वह सफल नहीं हुए और दोनों देशों के बीच उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हो गया। आइए जानते हैं भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता क्या था और इसे करने की वजह क्या थी। क्या था पंचशील समझौता? पंचशील समझौता भारत और चीन के क्षेत्र तिब्बत के बीच आपसी संबंधों एवं व्यापार को लेकर था। पंचशील समझौता औपचारिक रूप से 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को भारत और चीन के तिब्बत क्षेत्र के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। इस समझौते पर तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और चीन के प्रथम प्रधानमंत्री चाउ एन लाई के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में भारत ने तिब्बत को चीन का भाग मानकर पंचशील के सिद्धांत पर चीन के साथ समझौता किया। पंचशील के ये मुख्य बिंदु हैं। पहला है शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, दूसरा है एक दूसरे के क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता के लिए परस्पर सम्मान, तीसरा है पारस्परिक हस्तक्षेप, परस्पर अनाक्रामकता और उसके बाद पांचवा है समानता और पारस्परिक लाभ। पंचशील समझौते ने भारत और चीन के बीच तनाव को काफी हद तक दूर किया था। इन संधियों के बाद भारत और चीन के बीच व्यापार और विश्वास बहाली को लेकर काफी मजबूती मिली। इस बीच हिंदी चीनी भाई भाई के नारे भी लगाए गए। उन्नीस सौ उनसठ के तिब्बती विद्रोह की शुरुआत में दलाई लामा और उनके अनुयायी भारत में अपने जीवन की रक्षा के लिए सीआईए की मदद से तिब्बत से भाग आए। भारत सरकार ने उन्हें शरण दी। बस यही से भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता टूट गया। समझौते में यह प्रावधान है कि एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करें। इसके बाद रिश्ते बिगड़ गए और चीनी जनता के बढ़ते विद्रोह के बीच चीनी सरकार ने देशभक्ति का हवाला देते हुए अपनी जनता को शांत करने के लिए भारत के खिलाफ एक तरफा युद्ध की घोषणा कर दी।
इस युद्ध के लिए ना तो भारत की सेना तैयार थी और न यहाँ की सरकार। इसके परिणाम स्वरूप चीन ने भारतीय भूमि के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। इस प्रकार पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच आर्थिक और राजनीतिक संबंधों को दुरुस्त करने के लिए उठाया गया एक सोचा समझा कदम था, लेकिन चीन ने इसका गलत फायदा उठाया और कई बार भारत की पीठ में छुरा घोंपा।